एथिकल हैकिंग फ्री में सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel को और नए वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए क्लिक कीजिए बेल आइकन पर। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से हैकर्स सिंगल क्लिक से आपकी सिस्टम की IP, location, browser, operating system, आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स का पता लगा सकते हैं। Hello Friends, मैं हूं अनिल और आप देख रहे हैं TechChip YouTube channel. Hacking या एथिकल हैकिंग का पहला स्टेप है फुटप्रिंटिंग, यानी इन्फॉर्मेशन गैदरिंग की टेक्निक्स, जिससे कि विक्टिम की IP, location, वो कौन सा Browser, कौन सा Operating system use कर रहा है, ये सब जानना। इसके कई तरीके और टूल्स मौजूद हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे trape टूल के बारे में कि इससे किसी को कैसे ट्रेस या मॉनिटर किया जा सकता है। ये एक रिकग्निशन टूल है जिसके द्वारा विक्टिम की IP, location, OS, इसके अलावा सोशल मीडिया अकाउंट्स को मॉनिटर किया जा सकता है। इस टूल के द्वारा phishing attack, simple hooking attack जैसे अटैक भी किए जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम इस टूल को kali linux में कैसे इंस्टॉल और कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और हम इसको कैसे यूज़ में ले सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हम इस टूल को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके लिए आप ये लिंक अपने Browser पर ओपन कर लीजिए। ये लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाकर इसको ओपन कर सकते हैं। आप यहां से इसको जिप फाइल के द्वारा या इसके गिट क्लोन URL के द्वारा अपने सिस्टम पर क्लोन कर सकते हैं। तो मैंने इसका गिट क्लोन URL copy कर लिया। मैं Browser को कर देता हूँ मिनिमाइज। इसके बाद हम ओपन करेंगे अपना टर्मिनल। ये टर्मिनल ओपन कर लिया। मैं इसको अपने डेस्कटॉप पर ही क्लोन कर लेता हूँ। तो मैं अपने डेस्कटॉप पर आ जाता हूँ। मैंने कमांड लगाया cd desktop. उसके बाद हम कमांड लगाएंगे गिट क्लोन और जो हमने URL copy किया था उसको हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। उसके बाद ये trape टूल डेस्कटॉप पर क्लोन हो जाएगा। छोटा सा टूल है, इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। ये देखिए, ये डाउनलोड हो चुका है। मैं इस फोल्डर में जाता हूँ। मैंने कमांड लगाया cd trape। तो आपको यहाँ पर इसकी पाइथन की स्क्रिप्ट मिल जाएगी। हम इसको रन करा सकते हैं, पर रन कराने से पहले हमें इसके रिक्वायरमेंट्स पैकेज को इंस्टॉल करना होगा। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे pip install का। मैंने कमांड लगाया pip install -r और requirements.txt। उसके बाद इस टूल के लिए ज़रूरी पैकेज और टूल्स इंस्टॉल और कॉन्फ़िगर हो जाएंगे। जो भी ज़रूरी पैकेजेस और टूल्स आपके सिस्टम में मिसिंग हैं वो सभी यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर ये टूल इंस्टॉल हो रहे हैं। ध्यान दें दोस्तों, ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, आपको समझाने के लिए है कि किस तरह से आपको ट्रेस किया जा सकता है। ये देखिए, यहाँ पर सारे ज़रूरी पैकेज इंस्टॉल हो चुके हैं। अब हम इस टूल का यूज़ ले सकते हैं। तो मैं इसको कर देता हूँ क्लियर। इसके बाद हम इस स्क्रिप्ट को रन करा सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी हेल्प चेक कर लेते हैं। तो मैंने कमांड लगाया python trap.py -h। तो यहाँ पर इसकी हेल्प ओपन हो जाएगी। तो इसमें मेन दो ही ऑप्शन है, एक URL के लिए, एक पोर्ट के लिए। तो चलिए हम इस टूल को रन कराते हैं। तो मैंने कमांड लगाया python trap.py -u। तो यहाँ पर हम वो URL type करेंगे कि जैसे उस लिंक पर विक्टिम क्लिक करे तो वहाँ पर कौन सा URL open होना चाहिए, वो URL हम यहाँ पर टाइप करेंगे। तो यहाँ पर मैं google.com ही टाइप कर देता हूँ। इसके बाद पोर्ट कमांड लगाया मैंने -p और पोर्ट नंबर दे दिया मैंने 8080 और एंटर प्रेस करेंगे। ये देखिए, यहाँ पर ये टूल स्टार्ट हो चुका है। आपको यहाँ पर कुछ लिंक और की मिलेगी। ये देखिए, ये पहली लिंक है, ये विक्टिम के लिए है कि जैसे ही विक्टिम इस पर क्लिक करेगा तो उसकी सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर ट्रेस हो जाएगी।
और दूसरी है कंट्रोल पैनल के लिए, जिसके द्वारा हम ट्रेस की गई इन्फॉर्मेशन को वहाँ पर चेक कर सकते हैं। कंट्रोल पैनल को एक्सेस करने के लिए हमें इस की का यूज़ करना होगा। तो मैंने इस की को कॉपी कर लिया। उसके बाद हम कंट्रोल पैनल के लिंक को ओपन कर लेते हैं अपने Browser पर। ये मैंने क्लिक किया ओपन लिंक पर। ये लिंक हमारे Browser पर ओपन हो जाएगी, ये देखिए। और जो हमने एक्सेस की कॉपी की थी उसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। और उसके बाद क्लिक करेंगे हम साइन इन पर। तो यहाँ पर कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी यहाँ पर कुछ भी शो नहीं हो रहा। ये वही लिंक है जो कि हमें विक्टिम को शेयर करनी है। तो मैं इसको अपने ही सिस्टम पर ओपन करके देख लेता हूँ। मैंने इसको कॉपी किया और मैंने इसको Browser पर कर दिया पेस्ट। इसको कर देते हैं हम ओपन। और ये देखिए यहाँ पर गूगल ओपन हो चुका है और आप टर्मिनल में देख सकते हैं ये विक्टिम कनेक्ट हो चुका है और ये पहली बार है। उसकी IP भी यहाँ पर शो हो रही है। अब हम इसका कंट्रोल पैनल चेक कर लेते हैं, देखते हैं वहाँ पर कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन ट्रेस हुई है। मैं इसको कर देता हूँ रिफ्रेश। ये देखिए यहाँ पर डिटेल आ चुकी है कि एक विक्टिम ने ये लिंक ओपन किया है। आप उसकी यहाँ पर पब्लिक IP देख सकते हैं। उसके अलावा उसका Browser, उसका Operating system, ये सारी डिटेल यहाँ पर आ रही है। इसके अलावा हम डिटेल पर क्लिक करके और ज़्यादा डिटेल भी जान सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर उसकी location शो हो रही है। इसके अलावा वो कौन सा CPU use कर रहा है, कौन सा Operating system, कौन सा यूज़र एजेंट, कौन सा Browser, कौन सा ISP, victim कौन सी कंट्री में है, कौन सी स्टेट में है, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो हो रही है। इसके अलावा यहाँ पर सोशल अकाउंट की इन्फॉर्मेशन भी शो हो रही है, जैसे कि facebook, twitter, PayPal, online है या ऑफलाइन है। यहाँ पर काफ़ी डिटेल दे रखी है। यदि विक्टिम ने वहाँ पर कोई सोशल अकाउंट ओपन किया हुआ है तो वो भी यहाँ पर शो हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर किसी की भी डिटेल देखी जा सकती है। ये जो IP आती है वो आती है पब्लिक IP। जैसे कि मैं आपको चेक कराता हूँ। मैंने गूगल ओपन किया और यहाँ पर मैंने सर्च किया what is my IP। ये देखिए यही हमारी पब्लिक IP है जो यहाँ पर शो हो रही है। तो मैं आपको कुछ hooking अटैक के एग्जांपल दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने ये लिंक अपने विंडोज़ मशीन में ओपन की हुई है। मैं गया रिटेल पर, उसके बाद क्लिक करेंगे अटैक हुक पर। तो यहाँ से phishing अटैक किया जा सकता है, किसी साइट पर रिडायरेक्ट कराया जा सकता है, कोई अलर्ट मैसेज भेजा जा सकता है, विक्टिम के Browser पर कोई फाइल भी सेंड की जा सकती है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर विंडोज़ मशीन के अंदर ये लिंक ओपन है। अब जैसे कि मान लीजिए विक्टिम के Browser पर कोई अलर्ट मैसेज भेजना है तो वो मैसेज यहाँ पर टाइप कर दीजिए। जो भी मैसेज भेजना है वो मैसेज यहाँ पर टाइप कर दीजिए और उसके बाद क्लिक कीजिए एग्जीक्यूट पर। ये देखिए विक्टिम के Browser पर वो मैसेज शो हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर कोई भी अलर्ट मैसेज विक्टिम के Browser पर सेंड किया जा सकता है। ये देखिए कोई फाइल सेंड करनी है तो फाइल भी यहाँ से सेंड की जा सकती है, वो विक्टिम के Browser से डाउनलोड हो जाएगी। जैसे कि मैंने नाम दे दिया techchip.exe और क्लिक किया सेंड पर। ये देखिए विक्टिम के Browser पर पॉपअप का मैसेज आया है, मैंने इसको अलाउ कर दिया।
और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये techchip.exe को यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ से फाइल को रन या सेव किया जा सकता है। तो इस तरह से किसी भी तरह की फाइल सेंड की जा सकती है, जैसे कि पेलोड, कीलॉगर या कोई मैलिशियस फाइल भी हो सकती है। तो जो भी फाइल सेंड करनी है वो trape फोल्डर के अंदर होनी चाहिए। मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने ओपन किया trape फोल्डर, इसके अंदर स्टैटिक, यहाँ पर फाइल्स। तो जो भी फाइल वहाँ पर सेंड करनी है वो फाइल यहाँ पर डालनी होगी। उसके बाद कंट्रोल पैनल से वो फाइल सेंड की जा सकती है, जैसे कि मैंने अभी आपको एग्जांपल दिखाया। उसके बाद वो विक्टिम के Browser से डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल दिखाता हूँ, जैसे कि मान लीजिए विक्टिम को किसी दूसरी साइट पर रिडायरेक्ट कराना है, तो जो भी साइट उसके Browser पर ओपन करनी है वो URL यहाँ पर टाइप कर दीजिए। जैसे मैंने टाइप कर दिया techchip.net और क्लिक किया रीडायरेक्ट पर। उसके बाद विक्टिम के Browser पर वो साइट ओपन हो जाएगी। ये देखिए मैंने टाइप किया था techchip.net और यहाँ पर ये साइट ओपन हो गई है। तो इस तरह से यहाँ पर कोई भी साइट रिडायरेक्ट कराई जा सकती है। इसके अलावा यहाँ से फिशिंग अटैक भी किया जा सकता है। जिस भी साइट का फिशिंग पेज बनाना है उसका URL यहाँ पर टाइप करना होगा। जैसे मैंने टाइप कर दिया facebook.com और क्लिक किया मैंने अटैक पर। उसके बाद विक्टिम के Browser पर facebook का फिशिंग पेज ओपन हो जाएगा। ये देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि facebook का फिशिंग लॉगिन पेज यहाँ पर ओपन हो चुका है। आप यहाँ से उसके ईमेल और पासवर्ड भी ट्रेस किए जा सकते हैं। जैसे विक्टिम यहाँ पर कोई ईमेल और पासवर्ड डालेगा तो वो टर्मिनल में शो हो जाएंगे। तो इस तरह से trape टूल काम करता है। इसको ओवर when use भी लिया जा सकता है, मतलब ऐसी लिंक को कहीं भी इंटरनेट पर एक्सेस किया जा सकता है। मैं आपको यहाँ पर ज़्यादा नहीं बता सकता क्योंकि Youtube वैसे ही खफा रहता है। मैं वापस से कोई स्ट्राइक नहीं चाहता। ngrok के ऊपर मैंने पहले से वीडियो बनाई हुई है, आप वो देख सकते हैं कि अपने लोकल सर्वर को कैसे इंटरनेट पर एक्सेस करते हैं, या फिर आप ये मेरे website से फिशिंग वाला वीडियो देख सकते हैं। यहाँ भी मैंने बताया है कि फिशिंग पेज को ओवर when कैसे यूज़ में लेते हैं। तो इस तरह से trape टूल का यूज़ लोगों को मॉनिटर करने के लिए और कई तरह के अटैक में लिया जाता है। यदि आप ऐसे अटैक से बचना चाहते हैं तो कभी भी इस तरह की लिंक ओपन ना करें। यदि आपको लिंक ओपन करनी है तो किसी VPN या प्रॉक्सी सर्वर पर ओपन करें, जिससे कि अटैकर के पास आपकी रियल IP नहीं पहुंचेगी। यदि आप ऐसी लिंक को डायरेक्ट ओपन करते हैं तो हैकर्स के पास आपकी IP, आपकी OS की डिटेल और भी कई तरह की डिटेल पहुंच सकती है। यदि किसी हैकर के पास आपकी IP है और वो जानता है कि आप कौन सा Operating system use कर रहे हैं तो हैक करना और भी आसान हो जाता है। तो हमेशा सतर्क रहें और ऐसी लिंक को ओपन करने से बचें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, कुछ नई जानकारी आपको यहां पर मिली होगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ, क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पर एथिकल हैकिंग के बारे में, वाइट हैट हैकिंग की टेक्निक्स और साइबर सिक्योरिटी से जुड़ी कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं, वो भी हिंदी में। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे हम अगले वीडियो में। देखते रहिए TechChip। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।